Hello Friends, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। आज बनाना सीखेंगे रोटी कवर और इसको बनाने के लिए मैंने बीच में फोम शीट लगाई है कपड़े के बीच में। आपके पास नहीं है तो आप जो नॉन वोवन कपड़े आते हैं शॉपिंग बैग वाले, वो आप यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे मैंने वन पीस लिया है, 12.5 बाय 12.5 का मैंने स्क्वायर पीस लिया है। फोर पीसेस और लिए हैं, इनका मेजरमेंट बता देती हूँ आपको। ये है सेवन बाई सेवन के, तो ये चार पीसेस ले लिए हैं मैंने। दो की लाइनिंग सेम है और दो की लाइनिंग सेम है, मतलब अलग अलग कलर में। मेरे पास कपड़ा कम था, आप लाइनिंग और मेन फैब्रिक दोनों सेम रखिएगा। अब इस सेवन बाई सेवन वाले पीस पे हमें राउंड शेप देनी है, तो स्क्वायर पीस है, ऐसे हल्का सा राउंड शेप दे दीजिए और इसी शेप पे हमें कट कर लेना है। अब ये राउंड शेप में आ गया है। अब इसी तरीके से बाकी तीनों पीसेस भी कट कर लेना है। तो यही कटिंग पैटर्न उठाकर रख लीजिए दूसरे पीस पे और कट कर लीजिए। तो इस तरीके से चारों पीसेस हमें कट कर लेने हैं। ये मैंने कट कर लिए। अब मैंने लिया है और एक पट्टी। अब इस और एक पट्टी से तो इस तरीके की चार पट्टियाँ लीजिएगा और साइड्स को फिनिश कर लीजिएगा। जो राउंड में शेप दिया हुआ है इसे फिनिश कर लेते हैं। तो जो ऊपर पीस कट किया है राउंड में, उसकी उल्टी साइड नीचे की तरफ है और पट्टी की सीधी साइड ऊपर की तरफ है। तो इस तरीके से करते हुए हमें सिलाई लगानी है। ध्यान रखिएगा पट्टी को हमें बहुत खींच के नहीं लगाना है, वरना वो पलटने लगती है। तो बिल्कुल हल्के हाथों से इस तरीके से घुमा घुमा कर सिंगल फुट के गैप में सिलाई लगा लीजिए। तो देखिए एक तरफ पट्टी मैंने अंदर की तरफ फोल्ड किया है, मतलब ऊपर की तरफ फोल्ड किया है, जहाँ से लगाना शुरू किया था। अगर आप नहीं भी फोल्ड करोगे तो भी चलेगा, क्योंकि लास्ट में हमें पूरा और एक पट्टी से फिनिश करना है। ठीक, तो ये हमारी पट्टी अटैच हो गई है। अब इसे डबल फोल्ड करेंगे, वन फोल्ड और टू फोल्ड। टू फोल्ड में पूरे पर हमें सिलाई लगा लेना है। तो इससे और एक पट्टी जो लगती है बहुत फिनिशिंग के साथ लगती है और एक बराबर हमारी पाइपिंग बनती जाएगी, फ्रंट साइड से भी और बैक साइड से भी। तो हमारी ये पाइपिंग लग चुकी है बहुत ही फिनिशिंग के साथ। तो बाकी तीनों पैटर्न में भी इसी तरीके से हमें और एक पट्टी लगा के पाइपिंग बना लेनी है। तो इन चारों को भी कंप्लीट कर लिया है। अब बड़ा वाला स्क्वायर पीस लेना है, 12.5 वाला। ठीक, तो अब इस पर करेंगे हम मार्किंग। तो सेंटर पॉइंट का निशान लगा लेंगे, दोनों कॉर्नर्स पकड़ लीजिए और इस तरीके से सेंटर पॉइंट का निशान लगा लीजिए। तो आप मेन फैब्रिक और लाइनिंग का कपड़ा सेम रखिएगा। यहाँ पे उल्टी साइड देखिए, ये ऊपर की तरफ है और इस तरीके से मैंने सेंटर पॉइंट का निशान लगा लिया। जो चार फ्लैप बनाए थे, अब इसका सेंटर पॉइंट का निशान लगा लेंगे। तो इस तरीके से एक निशान लग गया है, दूसरे को इस तरीके से रखते निशान लगा लीजिए, तो ये इजी हो जाता है। चारों पे सेंटर पॉइंट के निशान लग चुके हैं। अब क्या करना है, अब लेंगे बड़ा वाला स्क्वायर पीस। अब इसके सेंटर पॉइंट को इसके सेंटर पॉइंट से अटैच कर देंगे। तो दोनों की उल्टी साइड जो है आपस की तरफ है। ये देखिए इस तरीके से दोनों सेंटर पॉइंट को आपस में मिला लेंगे और पिन अप कर लेंगे। तो चार सेंटर पॉइंट बड़े वाले पीस पे लगे हैं और चार सेंटर पॉइंट हमारे फ्लैप पे हो गए।
तो सेंटर पॉइंट को अटैच कर लिया और पिन कर लिया। देखिए चारों फ्लैप हमारे सेंटर पॉइंट पर अटैच हो गए हैं, पिन कर लिया है। तो देखिए कुछ इस तरीके का इसमें पैटर्न आ जाएगा हमारा। अब हमें सिलाइयाँ लगानी है। इस तरीके से सीधी सिलाई लगा लीजिए चारों तरफ से। मैंने चारों तरफ सिलाइयाँ लगा ली हैं। सिलाई लगाने के बाद अब हम बनाएंगे इसके कॉर्नर। देखिए जो रेड पाइपिंग दिख रही है कॉर्नर पे ना, बस इसे आपस में अटैच करना है। तो और सीधे सिलाई लगानी, मैं चौक से निशान लगा दे रही हूँ। यहाँ पे हमें सिलाई लगानी है। दोनों कॉर्नर पकड़ लीजिए और सीधे सिलाई लगा लीजिए। तो चारों सिलाई लग जाएंगी हमारी। देखिए चार सिलाइयाँ लग गई हैं। ये जो कॉर्नर निकले हुए ना, इसे कट मत करिएगा, इसे साइड में फोल्ड कर लीजिए, किसी भी साइड फोल्ड कर लीजिए। फोल्ड करने के बाद ऊपर से आपको सिलाई लगा लेनी है। तो आपके जो कॉर्नर है ये फोल्ड हो जाएंगे, तो ये भी एक डिज़ाइन वाला पैटर्न हो जाएगा। सिलाई भी लग चुकी है। अब देखिए बैक साइड तो हमारा फिनिश है, जो पीछे साइड है ऊपर से फिनिश नहीं है। अब इसे भी और एक पट्टी से फिनिश कर लीजिए। इसको थोड़ा मैं बता देती हूँ मशीन पे। ऐसे फोल्ड कर लीजिए। फोल्ड करने के बाद हम बहुत कॉर्नर से नहीं लगाएंगे और, और ये पट्टी जो है सीधी साइड, अगर कपड़े की प्रिंट का कोई सीधा साइड है तो आप नीचे की तरफ रख लीजिएगा, उल्टी साइड ऊपर की तरफ रख लीजिएगा। हल्का सा स्टार्टिंग में फोल्ड कर लिया करिए तो उससे फिनिशिंग बहुत अच्छी आती है। अब सिंगल फुट का गैप लेते हमें पूरे पर सिलाई लगाना है। जहाँ से शुरू किया था वहाँ पे लाकर वापस से ख़त्म करेंगे। लास्ट पॉइंट पे आ चुके हैं। अब देखिए हमें पट्टी को बढ़ाकर कट करना है। हल्का सा फोल्ड कर लीजिए और आगे बढ़ाते हुए ओवरलैप कर लीजिए। ओवरलैप कराते पूरे पर सिलाई लगा ली। अब देखिए ऊपर की तरफ ऐसे फोल्ड करेंगे। फोल्ड करने के बाद टू फोल्ड करेंगे और इस टू फोल्ड में पूरे पर सिलाई लगा लेंगे। तो बहुत सिंपल तरीका है, इससे जो पट्टी लगती है बहुत ही फिनिशिंग के साथ लगती है और बिल्कुल एक बराबर लगती है। मतलब आप फ्रंट साइड और बैक साइड दोनों से इसको देखोगे तो बिल्कुल बराबर से लगेगी फिनिशिंग के साथ। जहाँ से आप पट्टी लगाना शुरू किया था, जहाँ पे जॉइंट था हमारा फोल्ड करके देखिए बहुत ही फिनिशिंग आती है और पता भी नहीं चलता स्टार्ट कहाँ से किया था। तो बहुत ही फिनिशिंग के साथ हमारी पट्टी लग चुकी है और इस तरीके से हमारा रोटी कवर बनकर बिल्कुल तैयार हो जाता है। तो बिना खर्च आप इस तरीके से रोटी कवर बना सकते हो। तो देखिए हमारा एक क्यूट सा रोटी कवर बन के तैयार हो चुका है, बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। अब इसमें मैं आपको रोटी रख कर दिखाती हूँ। देखिए कितना प्यारा है। और जब आप रोटी रखते हो इसमें ना तो ये स्टिफ हो जाता है, कहीं से भी इधर उधर नहीं भागता। देखिए बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। तो आप चाहो तो अगर मेहमान है घर में तो आप इसको कैसरोल की जगह इसमें भी रोटी सर्व कर सकते हो, तो बहुत ही क्रिएटिव लगता है। और जिनके सामने रोटी रखेंगे वो आपकी तारीफ किए बगैर नहीं रह पाए।
ये रोटी का बाउल कवर बनाना, मेरे पास ये प्लास्टिक की बास्केट है, आपके पास प्लास्टिक की है वो भी चलेगा, स्टील का है वो भी चलेगा। स्टील का बाउल होता है ना वो भी, कोई भी साइज़ हो। मेज़रमेंट निकालते हैं, यहाँ से यहाँ तक ऐसे घुमाते हुए इंची टेप को मेज़रमेंट लेना है। मेरा ट्वेंटी सेवन आ रहा है, आपका कोई भी साइज़ निकल रहा हो आप उसमें बस थ्री इंच ऐड कर दीजिएगा। जैसे मेरा ट्वेंटी सेवन है उसमें थ्री इंच ऐड कर दिया तो हो जाएगा थर्टी इंच। अब क्या करना है, इंची टेप को ऐसे रखते हुए पूरे सेंटर से लेते हुए जाना है। ये मेरा आ रहा है फोर्टीन इंच, तो फोर्टीन का हाफ हो जाएगा सेवन इंच। तो सेवन से लेकर थर्टी इंच का हमें एक वन पीस फैब्रिक का लेना है, कपड़े का एक लंबा पीस ले लेना है, ठीक है। अब क्या करना है, फोर्टीन का हाफ हो जाएगा सेवन इंच, तो आप सेवन इंच इसके अकॉर्डिंग भी ले सकते हो। अभी मैं और दूसरा भी मेजरमेंट बताऊंगी। सेवन बाई सेवन के फोर पीसेस क्विल्टेड लेने हैं हमें, क्विल्टेड पीस लेने हैं, ठीक है, फोर पीसेस। अब क्या करना है, यहाँ से मुझे लेना है फोर्टीन इंच, सेवन का डबल हो जाएगा फोर्टीन। तो पहले आप ऐसे लिख लीजिए वन पीस क्विल्टेड, ठीक है। फोर्टीन इंच की ही इलास्टिक लेनी है, तो अभी मैं थोड़ा सा ट्विस्ट करूँगी क्योंकि ये सीधा साधा हिसाब है। अब क्या करना है, ये सेवन इंच मेरा कैसे आ रहा है, एक तो फोर्टीन का हाफ करेंगे तो सेवन आ जाएगा। एक सेवन इस तरीके से भी आता है, जब आप टोटल थर्टी है मेरा ना, थर्टी इंच को थर्टी को आप डिवाइड करोगे फोर से, फोर से क्यों, क्योंकि फोर फ्लैप है मेरे पास, तो आपको फोर से डिवाइड करना है। थर्टी को फोर से डिवाइड करोगे तो आ जाएगा सेवन पॉइंट फाइव इंच। इस पॉइंट फाइव को आपको छोड़ देना है, पॉइंट फाइव को नहीं लेंगे, सिर्फ सेवन इंच को लेंगे। तभी ये सेवन इंच के मेरे पास फोर फ्लैप आ रहे हैं, ठीक है। तो सेवन बाई सेवन का मेरे पास ये फ्लैप आ रहा है quilted piece. Four pieces quilted लेने हैं। फोर्टीन इंच का जो ये पीस क्विल्टेड लिया है, इससे वन इंच आप माइनस कर लीजिएगा, क्योंकि बहुत बड़ा कपड़ा नहीं चाहिए हमें, क्योंकि ये बाउल के अंदर फिट होगा। तो थर्टीन इंच का पीस लिया तो थर्टीन इंच की इलास्टिक। सारा सामान देखिए ये मैंने रेडी कर लिया है जिसका बनाना है। ये लंबे वाला पीस है थर्टी बाई सेवन इंच वाला, इसको ऐसे डबल फोल्ड करके पूरे पे हमें सिलाई लगानी है। सिलाई भी इतनी चौड़ी नेफा बनाना है हमें जिसमें हमारी इलास्टिक फिट हो जाए। जो मास्क वाली इलास्टिक आती है ये पतली वाली, आपको इसी के अंदर इंसर्ट कराना है। मैंने स्टिच कर लिया। अब सेफ्टी पिन की हेल्प से हम इसको इंसर्ट करा लेंगे। तो पूरी इलास्टिक अंदर ना चली जाए, बीच में ही सेफ्टी पिन छोड़ दीजिए। यहाँ पे पहले स्टिच करके अच्छे से पक्का कर लीजिए ताकि ये अंदर ना जाए। मैंने स्टिच कर लिया, अब ये अंदर नहीं जाएगी। बीच में जहाँ सेफ्टी पिन छोड़ा है इसको आगे बढ़ा लेते हैं। पूरी इलास्टिक को अच्छे से सेट कर लेते हैं। अब लास्ट वाले पॉइंट को भी स्टिच कर लीजिए तो हमारी इलास्टिक जो है अच्छे से यहाँ पे फिट हो जाएगी। अब क्या करना है, सीधी साइड अंदर की तरफ कर दीजिए और उल्टी साइड दोनों के कॉर्नर मिलाते हुए ऐसे पकड़ लेना है और हमें स्टिच करना है। ऐसे पकड़ लीजिए और यहाँ से लेकर यहाँ तक एक सिलाई लगा लीजिए। मैंने सिलाई लगा ली।
यहाँ से यहाँ तक सीधी साइड देखिए अंदर की तरफ है। तो ये पूरा पीस रेडी हो चुका है। अब ये फोर फ्लैप जो मैंने लिए हैं, इसमें पहले एक फ्लैप पे हम इसमें राउंड शेप देंगे। तो ऐसे फोल्ड कर लेना है। ऊपर से आपको कॉर्नर कट करते हुए राउंड शेप देना। बिगनर है, नहीं आता है तो आप वन इंच का ऐसे निशान लगा लीजिए और राउंड शेप दे लीजिए। अब इसी निशान पे कट करना है। तो जैसे एक पीस पे कर रहे हैं वैसे बाकी तीनों पीस पे करना है। दूसरे पीस पे इस वाले पीस की कटिंग को रख देंगे और कटिंग कर लेंगे। तो इस तरीके से एक बराबर कटिंग होती जाएगी। बाकी दोनों पे भी सेम तरीके से कटिंग कर लेंगे। ये फोर पीसेज रेडी हो चुके हैं। अब क्या करेंगे, इसको और एक पट्टी लेनी है और इसको फिनिश करना है। तो मेरे पास सेम कलर का पीस नहीं था, थोड़ा सा गाजरी कलर में है, और एक पट्टी लेके फिनिश कर लीजिए। मशीन पे बताती हूँ कैसे करना है। देखिए वन इंच की पट्टी ले ली है मैंने और इसको थोड़ा सा चौड़ाई में ही लगाएंगे। अंदर फोल्ड कर लिया है, मतलब बहुत पतली पाइपिंग वाली पट्टी नहीं बनाना है ताकि थोड़ा सा ये और निखर के आए। हल्के हाथों से स्टिच करते जाइए घुमा घुमा के, तो ना पट्टी को खींचिएगा और ना नीचे वाले क्विल्ट पीस को, सिर्फ आपको एक सिलाई लगानी है। जब लास्ट में आएंगे तो एक्स्ट्रा कट कर देंगे, थोड़ा सा कपड़ा छोड़ते हुए अंदर की तरफ फोल्ड कर देंगे। ये देखिए फिनिशिंग से हमारी इस तरीके से पाइपिंग लग जाती है। आप चाहो छोटे छोटे नोचेस लगा सकते हो, पर ये इजीली टर्न हो जाती है तो कोई दिक्कत नहीं है। आप देखिए वन फोल्ड और टू फोल्ड इस तरीके से फोल्ड करके स्टिच करना है, पर मैं क्या मैं सीधी साइड से स्टिच करती हूँ। तो आप जब फोल्ड करोगे तो आपको अंदाज़ा लगता जाएगा कपड़ा कहाँ तक फोल्ड हुआ है। बस हमें सिंपल एक सिलाई लगानी है। कपड़े को अंदर से फोल्ड करते जाइए। ये देखिए अंदर से फोल्ड कर लिया और सिलाई लगा लिया। तो इस तरीके से आपको पूरी पाइपिंग को फिनिश कर लेना है। कपड़े को अंदर फोल्ड करते जाइए, स्टिच करते जाइए। तो देखिए हमारी पाइपिंग लग चुकी है और बहुत फिनिशिंग से लगी है दोनों साइड से। तो देखिए बहुत फिनिशिंग के साथ हमारी ये पाइपिंग लग चुकी है। बाकी फोर पीसेस भी मैंने रेडी कर लिए हैं। अब लेना है हमें थर्टीन बाई थर्टीन का क्विल्ट पीस और इनके चारों साइड्स का सेंटर पॉइंट निकालना है। सेंटर पॉइंट निकाल लेंगे, ऐसे मार्क लगा लेंगे। तो चारों साइड के हमारे सेंटर पॉइंट आ गए। चारों के सेंटर पॉइंट निकालने के बाद जो फ्लैप बनाया है सेवन बाई सेवन के पीस, इसको अभी सेंटर पॉइंट निकालेंगे। अब इस सेंटर पॉइंट को इस सेंटर पॉइंट से मिला के अटैच करेंगे, पिन कर लेंगे। सेम तरीके से बाकी तीनों पीसेस को भी अटैच कर लेना है। तो मैं यहाँ पे बता दूं, आप जो भी पीसेस रेडी करोगे उसकी सीधी साइड उल्टी साइड जो भी आप फैब्रिक यूज़ कर रहे हो सेम कलर का लगाइएगा। बाई चांस नहीं है फिर भी कंफ्यूजन सारे क्लियर होने चाहिए आपके। सीधी साइड जो थर्टीन बाई थर्टीन का पीस लिया है वो ऊपर की तरफ है और जो ये फ्लैप है फ्लैप की भी सीधी साइड ऊपर की तरफ है।
सेंटर पॉइंट को सेंटर पॉइंट से अटैच करना है और पिन कर लेना है। लास्ट साइड का भी फ्लैप इसी तरीके से अटैच करना है, सेंटर पॉइंट निकालना है और थर्टीन इंच वाले एरिया के सेंटर पॉइंट से अटैच करना है और पिन कर लेना है। अब आपको चार सिलाइयाँ लगानी है, यहाँ से यहाँ तक, दूसरी सिलाई ये, तीसरी ये और चौथी ये। चार सिलाइयों से इसको फिनिश करना है। मैंने सिलाइयाँ लगा ली हैं। देखिए फ्लैप अभी कहीं भी ऊपर नीचे हो चलेगा। आप बहुत ध्यान दीजिएगा कॉर्नर कैसे बनाने हैं। देखिए आप ये पट्टी देख रहे हो ना, रेड कलर की जो पाइपिंग पट्टी लगाई है, आपको ऐसे पकड़ लेना है, दोनों का एंड पॉइंट आपस में मिला लेना है और निशान लगा देती हूँ चौक से, मशीन पे भी बताऊंगी। यहाँ से आपको सीधी सिलाई लगानी, जब आप सिलाई लगाओगे तो आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि कहाँ कपड़ा नीचे मोटा पड़ रहा है और कहाँ तक हमें छोड़ना है। वो आराम से पूरा स्ट्रक्चर बनता जाएगा। यहाँ से यहाँ तक सिलाई लगा लीजिएगा। तो अभी मैं दिखाती हूँ अंदर कैसा लगेगा बनने के बाद। कुछ ऐसा पैटर्न आएगा, ऐसे कॉर्नर इसके बनते जाएंगे। मशीन पे बताती हूँ आपको कैसे करना है। देखिए मैंने ये फ्लैप अटैच कर लिया है। अब सिर्फ कॉर्नर देखिएगा, इस पाइपिंग का जो लास्ट पॉइंट है आपस में अटैच कर लिया, ऐसे मिला लेंगे। अब आपको यहाँ पे सिलाई लगानी है। अब इसी स्टेज पे निशान लगाती हूँ पहले, इसी स्टेज पे आपको ऐसे ही मशीन में ले जाना है। मशीन के फुट में ऐसे ही ले जाइए और बस एक सीधी सिलाई लगा लीजिए। ये मैंने एक सिलाई लगा ली है। देखिए जैसे सिलाई लगाई है, ये इसका कॉर्नर बन गया। सेम तरीके से आपको देखिए पहले फिंगर रख लेना है बीच में। तो जितना भी इजी पॉसिबल होता है मैं समझाने की कोशिश करती हूँ। फिंगर को रख लिया, दोनों साइड से ऐसे पाइपिंग का जो एंड पॉइंट है आपस में अटैच करते हुए यहाँ निशान लगा रही हूँ। सीधी सिलाई लगानी है। जब आप फुट रखोगे तो आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि यहाँ पाइपिंग पे थोड़ा मोटा पड़ रहा है और सिलाई कहाँ लगनी है। ये देखिए चारों कॉर्नर पे मैंने सिलाई लगा ली है। कॉर्नर को कट नहीं करना है, ऐसे ही रहने दीजिएगा। फ्लैप अटैच हो गए मेरे। अब जो ये पीस रेडी किया था इलास्टिक वाला, क्या करेंगे, सीधी साइड को हमें कर लेना है अंदर की तरफ, उल्टी साइड बाहर की तरफ। पहले क्या करेंगे, चारों फ्लैप पे ऐसे पिन कर लेंगे। देखिए मैं साइड से हाथ को अंदर ले गई हूँ और पिन कर ली हूँ ताकि ये स्टिच करते समय डिस्टर्ब ना करे। सीधी साइड देखिए अंदर की तरफ है इसकी, इलास्टिक वाला जो मैंने पोर्शन रेडी किया है। अब इसी पे कहीं भी एक साइड आप पिन कर लीजिए। ये मैं पिन कर ले रही हूँ और आपके सामने पूरा मेज़रमेंट करके दिखाती हूँ। ये पूरा इसमें फिट हो जा रहा है। तो मैं ये अपने बॉल केस के अकॉर्डिंग बता रही हूँ। अगर ऐसा हो जाए कभी आप बना रहे हो, लूज़ हो जाए या फिर टाइट हो जाए, तो लूज़ होगा तो छोटी छोटी चुन्नटें डाल लीजिएगा चारों तरफ से, इसका ये सॉल्यूशन है। अगर टाइट होता है तो जैसे ड्रेस में कली डालते हैं ना, छोटी सी कली, ताकि ना आपकी मेहनत बेकार ना हो, ना आपका कपड़ा ख़राब हो, उससे भी बन जाएगा। जब चीज़ें ख़राब होती है ना तो उनको संभालना भी हमें आना चाहिए। देखिए आपके सामने ले रही हूँ परफेक्ट मेज़रमेंट के साथ, पूरा ये सेट हो जा रहा है। दोनों सिचुएशन बता दी है, लूज़ हो टाइट हो तो क्या करना है, ठीक। चलिए मशीन पे कर लेते हैं। देखिए मैंने ये पिन लगाया हुआ है। अब क्या करेंगे, यहाँ से स्टिच करना स्टार्ट करते हैं। देखिए पिन है, बस यहाँ से हमें स्टिच करना स्टार्ट करना है। इस कॉर्नर को ऐसे फोल्ड कर दीजिए, कॉर्नर को कट नहीं करना है। बस ऐसे स्टिच करते जाएंगे घुमा घुमा के। ये पूरा एक बार में मेरा फिट आ रहा है। फिर कॉर्नर पे आ चुके हैं तो कॉर्नर पे ऐसे फोल्ड कर लेंगे और स्टिच करते जाएंगे। ये देखिए पिन निकाल लिया मैंने, बस इतना बचा है स्टिच करने के लिए, ये भी बिल्कुल फिट आ जाएगा। तो ये मैंने कंप्लीट कर लिया। देखिए पूरा अच्छे से स्टिच हो चुका है। अब इसको पलट कर सीधा कर लेंगे। अब जो ये बास्केट है प्लास्टिक वाली, इसको इसके अंदर इंसर्ट कराएंगे। इसलिए मैंने इलास्टिक लगाया था। ये इसके अंदर कवर हो चुका पूरा, अच्छे से कर लीजिए पहले। ये देखिए कवर हो गया। अब ऊपर वाले को अंदर की तरफ सेट कर लीजिए, तभी मैंने ये थर्टीन बाई थर्टीन का पीस लिया था। ये सेट हो चुका है, चार फ्लैप बन गए हैं कवर करने के लिए। तो अच्छा बेस बना है। और बास्केट या बाउल लगाने से ना एक अच्छा लुक आ जाता है पूरा, मतलब बाउल का कवर बनता है तो अच्छा स्टिफ हो जाता है अच्छे से। देखिए छोटा सा मेज़रमेंट था, अगर आपको कुछ भी टफ लगे प्लीज़ तो मुझे बताइएगा, मैं इससे भी इसी तरीका बता दूंगी। पर मेज़रमेंट सिर्फ इसलिए बताया था, ज़रूरी नहीं है आपके पास ऐसी ही बास्केट हो घर में, आपके पास स्टील का बाउल होगा वो भी चलेगा, कोई भी बास्केट हो आप उसमें बना सकते हो। और मेज़रमेंट निकालना आ जाएगा तो आप किसी भी साइज़ का बना लोगे, सबसे अच्छी बात ये है। इसलिए आपको बिल्कुल बेसिक तरीका सिखा दिया। I hope आज का वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आ जाए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जल्दी मिलते हैं नई वीडियो के साथ। Thank you.